Hello and welcome friends, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ Windows ten के अपडेट को परमानेंटली किस तरीके से ऑफ कर सकते हैं। Windows ten update को बंद करने के लिए ये वीडियो पूरा देखें। इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबा दे ताकि इसी प्रकार के वीडियो आप देख सके सबसे पहले। दोस्तों, विंडो अपडेट करने विंडोज़ अपडेट बार बार आने की वजह से जो है कई बार आप अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट का डाटा जो है अपने लैपटॉप कंप्यूटर से कनेक्ट करके यूज़ करते हैं। उस कंडीशन में अपडेट लेने की वजह से आपका मोबाइल का डाटा तुरंत ही ऑफ तुरंत ही ख़त्म हो जाता है। तो इस कारण विंडो अपडेट को बंद करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बताते हैं आपको विंडो के सर्च बार में टैप करना है सर्विस। सर्विस टैप करने के बाद इसे ओपन कर लेना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करके जाना है। यहाँ पे विंडोज़ अपडेट ऑप्शन को आपको ढूंढना है। तो नीचे आपको स्क्रॉल करके आना है फ्रेंड्स। जैसे जैसे इस वीडियो में आपको स्टेप बता रहा हूँ सेम उसी तरह आपको अपने लैपटॉप कंप्यूटर में करना है विंडोज़ अपडेट बंद करने के लिए परमानेंटली। तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं विंडोज़ अपडेट का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आपको जो है डबल क्लिक करके उसके बाद यहाँ पे आपको जो है ये मैनुअली है, ऑटोमेटिक होगा आप में, तो इसे आपको डिसेबल पे क्लिक करके आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। फर्स्ट फर्स्ट मेथड यही है। सेकंड मेथड के लिए आपको फ्रेंड्स दूसरा मेथड आपको बताते हैं इस वीडियो में। तो आपको विंडोज़ आइकन पे क्लिक करना है। विंडोज़ आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे विंडोज़ सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा। सेटिंग में आपको चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे अपडेट एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको एडवांस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सारे ऑप्शन जो है ऑन होंगे, तो इसे आपको अपने लैपटॉप कंप्यूटर में ऑफ कर लेना है। Then ये सब प्रोसेस करने के बाद आप अपने लैपटॉप कंप्यूटर को एक बार रीस्टार्ट कर लेंगे। आपके लैपटॉप कंप्यूटर में परमानेंटली विंडोज़ Update off हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।